Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम सेवन्थ ऑफ सितंबर 2020 के न्यूज़ आर्टिकल डिस्कस कर लेते हैं and editorials of theIndianExpress. And before starting the discussion please do like, share and subscribe to our channel. तो आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है and press the bell icon, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो यहाँ पे देख रहे हैं तो रेहा चक्रवर्ती को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के ऑफिस मुंबई में बुलाया गया था and she was questioned in the drug case linked to the death of actor Sushant Singh Rajput and her brother was arrested in the case of September 4। तो ये टी वायरस, ठीक है, तो ये है यहाँ पे मीडिया के ये कैमरास देख सकते हो, ये कौन लोग हैं, मतलब ये लोग अपने टीआरपी बढ़ाने के लिए, टीआरपी के लिए बिल्कुल हंग्री रहते हैं 24 घंटे, तो ये लोग जा रहे हैं। And this is our fourth pillar of our democracy, है ना। तो ये डेमोक्रेसी का फोर्थ पिलर इनको मीडिया को बोला जाता है। इवन मतलब जब किसी क्रिमिनल का कन्विक्शन, अगर, अ, किसी का मतलब कन्विक्शन भी पूरा हो जाता है, कन्विक्टेड वो हो जाता है, तो उसके बाद भी ऐसा ट्रीटमेंट नहीं होता, मतलब ये नहीं होता इतना कि ये जितना लोग गाड़ी को फॉलो कर रहे हैं, एक स्पेशल फुटेज आ रही है आज तक, और ये सारे जो न्यूज़ चैनल है इनकी ओर से कि ऐसा ऐसा हम कर रहे हैं, प्रॉपर फीडबैक ले रहे हैं, तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। मतलब हमारी मीडिया का जो स्तर है वो बहुत ज़्यादा गिर चुका है, तो, अ, ऐसा होना नहीं चाहिए। सभी को पता है इमोशनल, अ, इंसिडेंट है, उसकी जांच अच्छे से होनी चाहिए, लेकिन इसमें मतलब पता नहीं क्या ही है ये, है ना। तो यहाँ पे हम नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, मैंने तीन, अ, मतलब जो छः सात, अ, बॉडी थी उसका एक, एक वीडियो बनाया था, तो आप वो देख सकते हैं। लेकिन जस्ट फॉर रिवीजन पर्पस एक बार इसको देख लेते हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो 1986 में ये कॉन्स्टिट्यूट हुआ था, ठीक है। 1986 में जो एक एक्ट था, अ, narcotics drugs, अ, साइक-, साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस एक्ट 1985 के तहत, ठीक है, 1985 के तहत ये मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। और ये किसके अंतर्गत ये आता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अं-, अंतर्गत ही आता है। बाकी जो दूसरी बॉडी इसमें इन्वॉल्व है वो हमने क्या पढ़ा था, ED. ED के बारे में आपने बार बार सुना होगा, प्रवर्तन निदेशालय से बोलते हैं। ये भी क्या है, एक मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है और इसके टू स्पेशल इसमें फिजिकल लॉ होते हैं, वो कौन से हैं, एक होता है पी एम एल ए, ठीक है, पी एम एल ए जो पी एम एल ए एक्ट कब का है, 2002 का, और जो दूसरा है फेमा यानी कि फॉरेन एक्सचेंज, अ, मैनेजमेंट एक्ट 1999 का, ठीक है। तो ये सिविल लॉज को देखता है और ये वाला जो है 2002 का, ये जो भी, अ, मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड जो केसेस होते हैं उसकी इन्वेस्टिगेशन करता है। तो ये एक तरह से क्रिमिनल लॉज है, ठीक है। तो इसका जो ED की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी, ED की फर्स्ट मई 1956, ठीक है, 1956 में। लेकिन उसका नाम तब ED नहीं था, उस टाइम पे इसको ये इन्फोर्समेंट यूनिट बोला जाता था और उस टाइम पे ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंतर्गत आता था। लेकिन फिर एक साल बाद ही इसका मतलब जो था नाम चेंज करके क्या कर दिया गया 1957 में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, और फिर 1960 से इसको जो था ये मिनिस्ट्री ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत ही आता है, ठीक है, राजस्व मंत्रालय के जो मिनिस्ट्री नहीं सॉरी डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत आता है, पहले डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंतर्गत था। तो ये चीज़ें याद रखनी है। दूसरा अगर CBI के बारे में बात करें तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन काफ़ी प्रीमियर इन्वेस्टिगेटिंग, अ, एजेंसी है हमारे India की 1941 में इस्टेब्लिश हुई थी। और क्या है, जो होम डिपार्टमेंट है उनके अंतर्गत ही आती थी। दिल्ली स्पेशल जो पुलिस इस्टेब्लिशमेंट एक्ट है तो उससे इससे पावर मिलती थी, ठीक है। 1963 में CBI से बोला गया। तो ये आपको इन्फॉर्मेशन कुछ याद रखनी है। Then Russia shares data on vaccine with India, one option is phase 3 trials here. Even as Lancet published the results of phase 1 and phase 2 clinical trial data of the Sputnik 5 vaccine, ठीक है। तो आपको पता है कि रशिया में जो मॉस्को, रशिया की कैपिटल है मॉस्को, तो यहाँ पे एक क्या है, जमाए जमाइलिया गमालिया या जमालिया जो भी पढ़ो है ना, याद हो जाएगा ये ऐसा पढ़ के। तो research institute of epidemiology and microbiology, तो इन्होंने ये vaccine लॉन्च किया है। The vaccine candidate triggered a strong immune response in phase 1 and phase 2 of the clinical trials of 76 people. और रशिया का भी ये प्लान है कि वो जो फेज़ 3 के क्लिनिकल ट्रायल्स हैं वो अपनी कंट्रीज़ के अलावा दूसरी कंट्रीज़ में भी करें, जैसे सऊदी अरेबिया में भी करें, यूएई में करें, ब्राज़ील में, फिलीपींस में, और India भी मतलब हम लगातार उनके जो है संपर्क में है कि हमको भी मतलब जो रिजल्ट है वो चाहिए, है ना, ये है। These countries include UAE, Saudi Arabia, Indonesia, Philippines, Brazil, Mexico. और जो वेस्टर्न एक्सपर्ट है वो इतना बिलीव नहीं कर रहे हैं, वो स्केप्टिकल है about the Russian claim given the speed and secrecy with which the candidate got regulatory approval. इतनी जल्दी आपने रेगुलेटरी अप्रूवल कैसे दे दिया है ना, तो बस यही चीज़ है इसमें इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट जो न्यूज़ है यहाँ पे, uh, तो 100 days and GDP shrink and governments जो है फ्रेश स्टिमुलस पैकेज पे फोकस मतलब कर रही है आगे, वो जब आएगा तब हम देखेंगे उसे कि क्या उसमें है। And 4 years after elephant corridor secured in Wayanad, rise in animals incomes. तो ये है, बोला गया है, रिपोर्ट रिलीज़ की गई है wildlife trust of India के द्वारा लास्ट मंथ में, और इसमें क्या है, that shows four, four years after the Thirunelli-Kudrakote elephant corridor in Kerala's Wayanad district was accorded protection by the state. Un- unencumbered elephant movement in the corridors has increased. ठीक है, तो ये जब से इसको प्रोटेक्शन में दिया गया था तब से जो एलिफेंट है वो यहाँ पे इनका इंक्रीज देखने को मिल रहा है। And Wayanad corridor initiated by the Kerala government nearly 15 years ago, 15 साल पहले हुआ था ये, जो W T A wildlife trust of India उसके द्वारा मतलब उनके साथ एसोसिएशन करके फिर इन्होंने ये बनाया था। And several other national and international N G O, and it's the first of its kind in South Asia wherein villagers living, uh, directly in the path of the elephant movement were encouraged to voluntarily move out and were relocated elsewhere. ठीक है, तो यहाँ से पहली बार मतलब ऐसा कहीं पे देखने को मिला कि जो लो, लोग थे इन्होंने रिलोकेट किया because of, फॉर एनिमल, है ना, एलिफेंट्स के लिए किया स्पेशली, ताकि एलिफेंट्स को क्या हो, वहाँ पे दिक्कत ना हो, वो आराम से आ जा सके। तो उन्होंने अपने दूसरे घरों में वो शिफ्ट हो गए, है ना। उनके घरों को भी यहाँ पे भी लिखा है, उनको जो पक्का हाउसेज हैं वो प्रोवाइड किए गए in lieu of the thatch huts वगैरह यहाँ पे। And the 2200 hectare Thirunelli-Kudrakote corridor is located in the tri junction of Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. ठीक है, कर्नाटक, केरल एंड तमिलनाडु के ट्राई जंक्शन पे ये है। In all 37 acres were secure to ensure that this corridor remains unbroken. Linkage 6500 elephants as well as other species में यहाँ पे है। अब यहाँ पे the 37 acres to secure the Thirunelli-Kudrakote corridor fall between, ये ट्राई जंक्शन तो पता चल गया ना, कर्नाटक, केरला और जो तीसरा कौन सा state है, कर्नाटक, केरला और, अ, तमिलनाडु। ठीक है, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु के ट्राई जंक्शन पे ये है। और ये क्या करते हैं, protected areas of the Brahmagiri wildlife sanctuary. ठीक है, brahmagiri wildlife sanctuary and wildlife, uh, wayanad wildlife sanctuary. And जो two, two fifty, uh, sorry, twenty five point three acres जो है वो required on a private purchase model by the W T I. The Asian Nature Conservation Foundation secure the remaining 12 acres and handed over the land to the Kerala forest department. तो ये चीज़ है। ठीक है, अब नेक्स्ट है ये जो यहाँ पे brahmagiri wildlife sanctuary है, ये, अ, कोडीको जो डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटक का, तो वहाँ पे ये है। ठीक है, उससे केरला के बॉर्डर से भी ये लगती है। एंड जो वायनाड है ये केरला में आपको पता ही है, तो ये है। नेक्स्ट जो न्यूज़ थी, यहाँ पे एक ऐप डेवलप की गई है, app developed by two IIT Bombay friends helps Jammu Kashmir के जो स्टूडेंट हैं उनको जो टू जी से इंटरनेट जो की स्पीड है तो उससे जो प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके लिए उन्होंने ऐप डेवलप किया है। इस ऐप का नाम क्या है, Wise App. ठीक है, Wise App प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं, फ्री, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट है और अच्छी इसकी स्पीड भी है, ये बोल-, बोला जा रहा है। तो इनके नाम क्या है, अ, मसूदी आबिदी। यहाँ पे मैंने कल गल्फ़ कंट्रीज़ के बारे में हमारे कैसे रिलेशन है और उनमें क्या-क्या टेंशन है तो उसके बारे में बताया था, उसको आप एक बार देख लेना दोबारा क्या-क्या है गल्फ़, अ, नेशंस के साथ, वहाँ पे टेंशन क्यों है मिडिल ईस्ट गल्फ़ नेशन में। And Rajnath, uh, discusses security with Iran defence minister. ठीक है, तो अभी हम, अ, जो तीन, अ, वहाँ पे सबमिट हो रही थी, एस सी ओ की, सी एस टी ओ की और बाकी के जो भी थे सी I S country, तो यहाँ से हम रशिया भी चले गए, जो हमारे, अ, डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, और उनका कहना है कि Iranian defence minister brigadier general Amir Hatami के साथ जो है, हतामी तेहरान के साथ, उन्होंने रीजनल सिक्योरिटी इश्यूज़ और अफ़गानिस्तान और जो बिलेटरल कोऑपरेशन से रिलेटेड इश्यूज़ थे तो उन पर बातचीत की। एंड, uh, बाकी जो है जो on a transit halt in Tehran en route in Moscow New Delhi and the meeting between two minister took place in a cordial and warm atmosphere. तो ये तो सब वही चीज़ें बातें हैं। नेक्स्ट जो है यहाँ पे एक केशवानंद भारती, केशवानंद भारती का नाम सभी ने सुना है, तो इनकी कल मृत्यु हो गई। Whose petition led to landmark verdict on constitution dies at 79। ठीक है, तो यहाँ पे हम पूरा एक एक्सप्लेन सेक्शन में एक आर्टिकल है केशवानंद, जो हमारे basic structure होता है तो उस पर पूरा आर्टिकल है कि क्या होता है क्या नहीं होता। तो भारती जो थे, भारती इन्होंने 1970 में प्ली की थी, वॉज हर्ड बाय 13 मेंबर जज। ठीक है, 13 मेंबर की जो बेंच थी, 13 मेंबर बेंच, उन्होंने इसके इनकी प्ली सुनी थी। And the largest ever in Supreme Court history. ठीक है, 13 जज की बेंच थी जो अब, अब तक की सबसे बड़ी बेंच है। 68 दिन तक ये हियरिंग चली थी प्रोसीडिंग्स, और जो इसमें एक डॉक्यूमेंट जो आया था 703 पेजेस का आया था, है ना, तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। तो यहाँ पे इन्होंने यही बोला है कि he was 79 and had been indisposed for the past 2 weeks and Bharati was the head of Jagat Guru Shankaracharya Samsthanam, uh, Samsthanam Math and which belongs to Shankaracharya tradition. ठीक है, तो जो मठ था ये एस्टैब्लिश किया गया था तोटकाचार्य के द्वारा। ठीक है, तोटकाचार्य कौन थे? One of the first 4 disciple of Adi Shankaracharya. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। आदि यहाँ से हमारे आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन बनते हैं। And he was the petitioner in the his holiness Kesavananda Bharati, uh, Shripad Valvar. ठीक है, तो ये है। अब इन्होंने सबसे पहले जो था, अ, 1970 को, मतलब इनकी क्या हुई थी, जो, अ, जो धार्मिक संपत्ति की जो वो होती है, लैंड होती है, तो उस पर मतलब कंट्रोल करने का, अ, दो लैंड रिफॉर्म केरला गवर्नमेंट ने निकाले थे। ठीक है, ताकि जो इनकी जो रिलीजियस प्रॉपर्टी है उसको क्या किया जा सके, कंट्रोल किया जा सके। और उसको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की 9th list में रख दिया गया था। और उस टाइम पे क्या था कि इसमें कोई भी जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। ठीक है, 9th list में जो भी आ जाता है तो उसमें क्या होता है, जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता। 1970 में फिर सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने क्या किया, ये पिटिशन फाइल की, इसको चैलेंज किया। ओके, और ये केरला में एक, अ, जो डिस्ट्रिक्ट है कासरगोड, तो वहाँ पे इनका एक, अ, मठ है एडनीर करके मठ, तो इसके ये क्या सक्सेशन मतलब ये थे उत्तराधिकारी थे। ठीक है, तो इनको कॉन्स्टिट्यूशन का, अ, रक्षक भी बोला जाता है ना, क्यों? क्योंकि इन्होंने ही मतलब 1973 का जो जजमेंट था, ए, इसके पीछे पूरा इन्हीं की वजह से ये आया। And in his petition Bharati had sought enforcement, enforcement of rights guaranteed under article 25, right to practice and proper, propagate religion, and article 26 में क्या right to main-, uh, manage religious affairs, and article 14 में राइट टू इक्वालिटी, 19 में क्या है, उन्नीस वन के एफ में freedom to acquire property, and article 31 में क्या है, compulsory acquisition of property. And ये सारी चीज़ें थी, अभी हम उनके पूरे देखेंगे। And Bhar-, Bharati was passionate about Carnatic music and was at the forefront of promoting Yakshagana. ठीक है, तो ये यक्षगाना को भी प्रमोट करते थे। ये क्या है, यक्षगाना ट्रेडिशनल थिएटर फॉर्म है। ठीक है, popular in Kasaragod and coastal Karnataka. तो यहाँ पे हमें ये चीज़ और भी मिल गया। यक्षगाना क्या है, traditional theatre form popular in Kasar, Kasaragod and coastal Karnataka. He had directed Yakshagana plays and used to organize musical concert at the mutt. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। नेक्स्ट जो है news, India overtakes Brazil now No.2 in global Covid cases. Keep talking, तो यहाँ पे जो है India और चाइना के रिलेशन से रिलेटेड ये editorials हैं, सीधे editorials ही, अ, हम डिस्कस करते हैं अब, क्योंकि न्यूज़ है नहीं इतनी थी। और सबसे पहले क्या है, कीप टॉकिंग में बोला गया the good news from the interaction. एक गुड न्यूज़ है, एक बैड न्यूज़ है। गुड न्यू-, गुड न्यूज़ ये है कि हमारे जो यूनियन डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह, तो वो चाइनीज़ काउंटर पार्ट जेंग वे फेंगी के साथ मॉस्को में बातचीत करके आए हैं और ये कंक्लूजन निकला कि हर लेवल पे क्या होगी, बातचीत कंटिन्यू रहेगी। But the bad news is कि जैसे भी बातचीत हो रही है, लेकिन ये जो टॉक्स हैं that don't seem to be going anywhere, इनका कुछ मतलब फ़ायदा नहीं हो रहा है। Beijing definition of the problem is rather different from Delhi's. Unsurprisingly, the goals of two sides are divergent. ठीक है, दोनों के अपने अपने गोल्स हैं। चाइना की, अ, अलग चीज़ें, अलग बात है। तो अभी ये होगा कि जो हमारे एस जयशंकर है, Subrahmanyam Jaishankar, external affairs minister, और चाइना के जो टॉप डिप्लोमेट है वांग यी, और जो एक्सटर्नल अफेयर्स भी हैं वहाँ के विदेश मंत्री, तो वो मॉस्को में वो क्या करेंगे, इस चीज़ पे बातचीत करेंगे। तो अभी ये चीज़ बोला गया कि हमारे लिए क्या ज़रूरी है, कंटिन्यूस इंगेजमेंट नेसेसरी है to communicate Delhi's political resolve that is will accept nothing less than a full restoration. ठीक है, तो हमको मतलब एक इंगेजमेंट ज़रूरी रखनी है चाइना के साथ, और हमको क्या चाहिए कि हम कुछ भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, केवल हम फुल रिस्टोरेशन चाहते हैं, स्टेटस को आंटे हम चाहते हैं जैसा पहले था, और जब पीपल लिबरेशन आर्मी ने लद्दाख में जो एग्रेशन दिखाया था उससे पहले जो स्थिति है हम वही चाहते हैं। लेकिन चाइना बदले में हमसे क्या चाहेगा, चाइना क्या चाहेगा कि India जो है हमारा जो भी हमने उन्होंने किया था गलवान रीजन पे, जो गलवान क्लैश में हमारे जो जवान शहीद हुए थे, फर्स्ट डेथ थी, उसको भूल जाए India, और साथ में जो है उनके साथ हम इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कोऑपरेशन को रिज्यूम करें, अच्छे से करें रिलेशन। लेकिन ये चीज़ बोला गया कि India insist that the conflict on the border can no can no longer be separated from the rest of the bilateral relationship, है ना। लेकिन चाइना बार बार आपको पता है, पहले भी हमने ये आर्टिकल डिस्कस किया था कि, अ, चाइना बोलता है कि सेपरेट रखो जो आपके जो बायलैटरल रिलेशन है उनको आपके, अ, बॉर्डर डिस्प्यूट से मतलब एक साथ उसको मिक्स ना करें ना। लेकिन हमने कहा कि ये सेपरेट नहीं हो सकते, हमारे जो बॉर्डर डिस्प्यूट पहले सुलझे तभी वो एक तरह से वे फॉरवर्ड होंगे हमारे बायलैटरल रिलेशनशिप का, राइट। तो Beijing media keeps reminding that China is much stronger. वहाँ मतलब ये बोला जाता है India को इतनी बड़ी पावर कंसिडर करते ही नहीं है चाइनीज़ मीडिया। वो हमेशा हाईलाइट्स करते हैं कि हमारी बहुत सारी डोमेस्टिक इकोनॉमिक डिफ़िकल्टीज़ हैं, हम कोरोना वायरस से बिल्कुल भी न, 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 लड़, नहीं लड़ पा रहे हैं, नहीं फाइट कर पा रहे हैं। अभी जो है हम, अ, कोरोना वायरस के नंबर ऑफ़ केसेस में सेकंड भी आ गए हैं, मतलब ब्राज़ील को भी हमने पीछे छोड़ दिया है। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे मीडिया में बोलते रहते हैं, है ना। And Beijing is also beating that the Indian government in the past had accused in China's frequent nibbling of Indian Himalayas territories. तो ये चीज़ें बोली जाती हैं। अब ये है कि जो चाइना का प्री ऑक्यूपेशन है साउथ चाइना सी में will encourage Beijing to more flexible in the Himalayas, ठीक है। तो वो क्योंकि जो जी जिनपिंग है प्रेसिडेंट चाइना के, तो उनका ऐसा कहना है कि उनके पास इनफ मिलिट्री पावर है और इतनी मिलिट्री पावर के साथ साथ उनके पास पॉलिटिकल विल भी है, राजनीतिक इच्छा शक्ति है कि वो एक बार में क्या कर सकते हैं, मल्टीपल फ्रंट पे लड़ सकते हैं, फाइट कर सकते हैं। तो जैसा अभी वो कर भी रहे हैं ना, हांगकांग, ताइवान और बहुत सारी, जैसे हमारे पूरे एल ए सी पे, साउथ चाइना सी पे, तो हर कंट्री से उनके ट्रेड वॉर चल रहा है यूएसए और चाइना के बीच में। तो ये सारी चीज़ें वो कर रहे हैं मल्टीपल फ्रंट पे। एंड चाइना जो है, जो टॉक्स है चाइना के साथ वो कंटिन्यू होनी चाहिए and they will be productive. कब प्रोडक्टिव होगी? जब Delhi can convince Beijing that India has options, कि हमारे पास ऑप्शंस हैं और हम क्या कर सकते हैं, हमको उनको यूज़ भी कर सकते हैं and pay the necessary price. तो India के पास क्या है, टॉक्स के साथ साथ एक्शन, जो पैरेलल एक्शन एक्शंस कर सकते हैं वो ये है कि फर्स्ट है demonstrate that security forces will not only stand firm through the approaching harsh winter but also intensify proactive defence, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, मतलब प्रोएक्टिव डिफेंस भी दिखाएँगे और जो भी हमारी दूसरा ये कि इकोनॉमिक कॉस्ट है जो चाइनीज़ टेरिटोरियल एग्रेशन की वजह से, तो उसको भी हम कंटिन्यू करेंगे। जैसे सीरीज़ ऑफ स्टेप्स, जैसे हमने वन हंड्रेड एटीन जो है ऐप्स जो हैं चाइनीज़ ओरिजिन की वो बैन कर दिए हैं। इसके अलावा पहले भी हमने कुछ वहाँ से इम्पोर्ट करना बंद कर दिया है प्रोडक्ट्स। टॉयज़ पे हम टॉयज़ इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं ना, तो ये सारी चीज़ों पे हम आगे भी इनिशिएटिव लेते रहें। And third, Delhi needs to step up its security cooperation with its international patterns, ठीक है। जो इंटरनेशनल हमारे पार्टनर्स हैं तो उनको, उनके साथ भी हमें अपने सिक्योरिटी कोऑपरेशन को लगातार बढ़ाते रहना चाहिए ताकि to reduce the real power gap between India and China. Okay, next जो है Unlocking the metro, तो यहाँ पे metro सर्विसेज रिज्यूम हो रही हैं। आ, मतलब सिक्स मंथ के बाद ये पहली बार अब कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक की वजह से जो लॉकडाउन हो गया था तब बंद हो गई थी, लेकिन आज से ये रिज्यूम हो रही हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ बोला गया है कि Centre has favoured a more cautious approach now as metro services commence. तो ग्रेडेड मैनर में ये चलेंगी, पहले येलो लाइन ही चलेगी, फर्स्ट फंक्शनल ट्रेन ये होगी, उसके बाद जो है नेक्स्ट फाइव डेज़ में बाकी अदर रूट्स पे भी ट्रेनें चलेंगी, ठीक है। And adequate dwell time at station will be provided. तो कोविड नाइन्टीन की सेफ्टी के लिए एस ओ पी जो है लास्ट वीक ही इशू हो गए हैं, सोशल डिस्टेंस, फिजिकल डिस्टेंसिंग और ये सारी चीज़ें। और जो दिल्ली के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कौन है, कैलाश गहलोत, इन्होंने अश्योर किया है गवर्नमेंट को कि government will make sure that the metro does not add the spread of the pandemic. And metro जो है जैसे कार्ड वगैरह जो है वही यूज़ होंगे, टोकन वगैरह नहीं यूज़ होगा, है ना। तो ये सब चीज़ें प्रिकॉशंस हैं। ट्वेंटी फाइव लैक्स जो पैसेंजर्स हैं डेली वो ले जाती है back on track, therefore had become critical to reviving business after the lockdown, ठीक है। तो इससे मतलब लोग भी आ नहीं रहे थे क्योंकि metro वगैरह चलनी थी, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी नहीं थी। And to less than one thousand cases, अभी जो जुलाई अगस्त की बात करें तो केसेस कम हुए हैं, लेकिन टू थाउजेंड केसेस जो हैं डेली अभी इस वीक से जो है बढ़ने लगे हैं। तो ये सारी चीज़ें भी प्रॉब्लम अभी है। और जो ऐसे ऐसे एसिम्टोमेटिक जो कैरियर्स हैं of the infection in the capital वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं ना। तो अथॉरिटी को जो है विजिलेंट रहना होगा चौबीस घंटे। तो यही चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं। ये वाला जो आर्टिकल है breach of trust, तो मैंने आपको फोर्स मेज्योर के बारे में जो बताया था उसी से रिलेटेड ये है कि सेंटर का जो इंस्टेंस है on GST compensation to states, ये बोल रहे हैं कि ये क्या है, अनटेनेबल लीगली एंड मॉरली है, ठीक है, अनटेनेबल है लीगली और मॉरली भी, तो ये नहीं करना चाहिए था। और सेंटर को मतलब क्या करना चाहिए, जो पेमेंट है कंपनसेशन का, जैसा उन्होंने प्रॉमिस किया था ना जब जीएसटी का इम्प्लीमेंटेशन हो रहा था कि जीएसटी के इम्प्लीमेंटेशन से अगर कोई भी मतलब इससे लॉस होता है state को तो हम पे करेंगे टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी तक, है ना। लेकिन अभी ये बोल रहे हैं कि अब कोविड नाइन्टीन आ गया तो COVID nineteen is an act of God, COVID nineteen is an act of God, तो हम क्या कर सकते हैं, जो अपना प्रॉमिस है उसको फुलफिल नहीं कर पाएँगे, तो इसलिए आप क्या कर लो, कहीं से भी बोरो कर लो ये, और उसके बाद अपना वो कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे यही चीज़ बोला गया है कि The payment of full compensation is a constitutional right of the states and there can be no compromise on this principle, and this is the position that is taken by all the non-BJP state. Or instance जो है center is a body blow to public trust which is essential for any federal system to work smoothly, and it is unilateral and a brazen ab-, abrogation of the solemn, uh, solemn promise made to the states when they surrender more than seventy percent of their tax domain, ठीक है। तो यही कंक्लूजन इसका निकल के आता है। और जो मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है सेंटर की कि उनको फंड प्रोवाइड करना, और when there was surplus in the cess fund as was the case in the first two years, जो सरप्लस, सरप्लस थे जो कंसोलिडेटेड फंड India के पास थे तो वो करने चाहिए था, है ना। तो यही सब चीज़ें डिस्कस की गई हैं। और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न में ये बोला गया है कि compensating for loss of revenue in the course of implementation of GST, तो लॉस ऑफ रेवेन्यू में as a result of COVID nineteen is not a shortfall arising out of the implementation of GST, है ना। इसमें तो ये चीज़ बोला ही नहीं गया था। और अभी क्या बोल रहे हैं, it is an act of God, the Indian government has the dubious distinction of invoking the principal plea of force majeure to avoid payment due to its constitutional states, है ना। फोर्स मेजर मैंने बताया कि कोई, अ, कोई भी मतलब ऐसा कोई कैटास्ट्रॉफ आ गया या फिर कोई ऐसे सर्कमस्टेंसेस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट्स हो गए जो कि ह्यूमन कंट्रोल के, ह्यूमन कंट्रोल से बाहर हैं ना, नहीं हो पाएँगे। जैसे कि, नेचुरल क्लैमिटीज़, अर्थक्वेक हो गया, हरिकेन हो गया, सुनामी हो गया, ये सारी चीज़ें हैं। तो इसको बोला जाता है act of God, force majeure. और इसमें क्या है, दो तरह के मतलब अ, अपने कॉन्ट्रैक्ट में अगर आपने फोर्स मेजोर का जो क्लॉज है वो दिया हुआ है तो इसका मतलब क्या होगा, आप अपनी जो फाइनेंशियल लाइबिलिटीज़ हैं उससे आपको रिलीफ मिल जाएगा। अगर नहीं है तो रिलीफ नहीं मिलेगा। और अगर कहीं कहीं पे ये रहता है कि फोर्स मेजर का क्लॉज है लेकिन आपको कोविड नाइन्टीन की वजह से आपके बिजनेस को ज़रा सा भी इम्पैक्ट नहीं हुआ है, आप बिल्कुल अच्छे से चला रहे हो, लेकिन आप फिर भी उसका मिसयूज़ कर लोगे, है ना। तो ये सारी इसमें प्रॉब्लम है। और यहाँ पे सरकार का यही कहना है कि ये पेंडेमिक और जो एपिडेमिक जैसी चीज़ें होती हैं उसमें मतलब, अ, इसमें नहीं मेंशन किया गया। एंड जो हमारे यहाँ पे जो ये लॉ होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट लॉ है नाइनटीन सेवेंटी, अ, एटीन सेवेंटी टू का, तो उससे होता है जो ब्रिटिश टाइम पे बना था, लेकिन उसमें भी फोर्स मेजर के बारे में कहीं पे भी नहीं लिखा गया है ना। तो यहाँ पे ये चीज़ बोला गया कि implementation of G S T is to be calculated is clearly laid down in section 7 of the compensation law on calculation and release of compensation, and it is the difference between the protected revenue and the actual collocation to be paid every 2 months. It makes no distinction between acts of God and humans or nature. Okay, तो ये चीज़ है और ये पे करना चाहिए सरकार को। और इसके अलावा जो सिक्सटीज़ कंट्री की हम बात करें तो इस फाइनेंशियल ईयर में सिक्सटीज़ कंट्री का जो डाटा है अवेलेबल है तो उसमें ओनली अराउंड 12% जो जीडीपी था उनका, अ, कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है और India के अकेले की 24% हो गई है, है ना। तो ये जो मेजर लिए गए थे सडन डिमोनेटाइजेशन का जो था और सडन लॉकडाउन की वजह से, है ना, ये जो इम्प्लीमेंटेशन था, तो इस सब ये भी कहीं पे रीज़न है कहीं ना कहीं, तो ये चीज़ बोली गई। ये हमने काफ़ी तो डिस्कस कर लिया था, लेकिन यहाँ पे एक मेन जो है केस जो था पार्लियामेंट पावर मतलब किसके लिए था, what was the case about, है ना। तो 13, uh, जजेस बेंच का था, setup the biggest so far and the case was heard 68 working days spread over 6 month तक ये चला था, 11 सेपरेट जजमेंट्स इसमें दी गई थी। तो ये क्या था, the case was primarily about the extent of parliament power to amend the constitution. First the court was nineteen sixty seven में जो Golaknath versus state of Punjab का था, तो उनके जो, uh, वर्डिक्ट्स थे उसको भी रिवर्स किया गया था। Had rule that parliament can not amend fundamental rights, है ना। लेकिन second the court was deciding the constitutional validity of several other amendment. जैसे आपको पता है राइट टू प्रॉपर्टी जो था वो पहले हमारा फंडामेंटल राइट आता था, लेकिन उसको अब, अ, निकाल के क्या कर दिया गया, लीगल राइट बना दिया गया है ना। And parliament had also given itself the power to amend any part of the constitution. Parliament में भी पावर थी, लेकिन अभी क्या कर दिया गया इसके मतलब जो हमारा जो ये जो चीफ जस्टिस एस एम सीकरी थे और जस्टिस एच आर खन्ना थे, तो इन्होंने सेवन, अ, अ, सिक्स रेशियो से मतलब ये क्या किया था जजमेंट से ये फैसला दिया था कि पार्लियामेंट के पास जो है कॉन्स्टिट्यूशन, अ, के अंतर्गत जो आर्टिकल 368 है तो उसमें तो है अमेंडमेंट का राइट तो है, लेकिन बट कॉन्स्टिट्यूशन की जो मूल, अ, ढांचा है, मूल जो बातें हैं उससे छेड़छाड़ आप नहीं कर सकते ये, है ना। तो ये चीज़ उन्होंने कहा था। अब basic structure इसको बोला था, इसका जुडिशियल रिव्यू होगा। basic structure मतलब कि जैसे, अ, जो सेक्युलर, अ, जो हमारा जो है सेक्युलरिज्म है और डेमोक्रेसी है, तो ये सारी चीज़ें उन पे मतलब क्या है, इससे छेड़खानी नहीं हो सकती है ना। तो यहाँ पे देखो सीधा सीधा लिखा है, in its majority ruling the court held that fundamental rights can not be taken away by amending them, and while the court said the parliament had vast power, है ना, किसमें 368 में है, by observing that certain parts are so inherent, है ना, कि कुछ चीज़ें हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी हैं कि वो हमारी इनहेरेंट है एंड इंटरेस्टिंग है to the constitution that even parliament can not touch it. तो आप उसको छेड़ नहीं सकते, आप उसको छू नहीं सकते, इसलिए ये चीज़ बोला गया था। अब जो basic structure है ये कहाँ से ओरिजिन हुआ था इसका, तो जर्मनी के कॉन्स्टिट्यूशन से हुआ था। German after the Nazi regime was amended to protect some basic laws, ठीक है। एंड द ओरिजिनल जो वाइमार कॉन्स्टिट्यूशन है वहाँ का, which give parliament amend the constitution with two thirds of majority, was in fact use by Hitler to his advantage, made radical changes. तो जो न्यू जर्मन कॉन्स्टिट्यूशन है introduce substantive limit on parliament, तो इन्होंने सब्सटेंसिव लिमिट लगा दी थी पार्लियामेंट्स पे, power to amend certain parts of the constitution which is considered basic law, ठीक है। तो यही इसमें इंपॉर्टेंट है और लगातार मतलब इसमें जो जजमेंट है वो आती रहती है, तो ये है, ठीक है। नेक्स्ट जो न्यूज़ थी यहाँ पे वो देख, दे, देख लेते हैं एक बार। तो टाइफून आया है, Typhoon Haishen, ठीक है, हाइसन या जो भी बोल रखे हैं, जप-, JAPAN में आया है। यहाँ पे 1 लाख से ज़्यादा लोगों को एवैक्यूएट किया जा रहा है। तो यहाँ पे कौन कौन सी जगह पे आया है, in the southern southern island prefecture of Okinawa and in Kagoshima, Kumamoto and Nagasaki on Kyushu, Japan main southern island, ठीक है। तो यहाँ पे ये आया। एक बार हम JAPAN की जो लोकेशन है वो देख लेते हैं। और 4 मेजर आइलैंड है JAPAN में, ठीक है। JAPAN के हमेशा कंफ्यूजिंग से वो आ जाते हैं, मतलब ना क्वेश्चन। होकाइडो, होन्शू, शिकोकू, क्यूशू, ठीक है। होकाइडो, होकू और शिकोकू, क्यूशू, ये आपको देखने को मिल रहा है। होकाइडो है यहाँ पे, then Honshu आता है, then Shikoku, line से मतलब इनको अरेंज करने के लिए आता है, ला-, लास्ट में क्यूशू है, ठीक है। यहाँ पे योकोहामा, यहाँ पे टोक्यो जो है होन्शू आइलैंड में है, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। ओसाका, ठीक है, क्यूशू, नॉर्थ पैसिफिक ओशन, इधर सी ऑफ JAPAN है इसके वेस्ट में। और प्लेसेस टू रिमेंबर यही है, Fukushima, Osaka, Hyogo, Kyoto, Hiroshima, Nagasaki and Tokyo. और बाकी क्या है, India और JAPAN के बीच में कुछ डिफेंस फोर्सेस ऑर्गेनाइजेशन भी होती है, सीरीज ऑफ बिलेटरल एक्सरसाइज, जैसे जिमेक्स, चिन्यू, मैत्री, धर्मा गार्जियन, ठीक है, मालाबार एक्सरसाइज होती है। और साइक्लोन को डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में अलग अलग रीजन में अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे टाइफून चाइना सी और पैसिफिक एशियन में बोला, ओशियन में बोला जाता है, हरिकेन्स बोला जाता है वेस्ट इंडियन आइलैंड्स में, कैरिबियन सी में, अटलांटिक ओशन में, टोर्नाडोज बोला जाता है गोइनास जो लैंड्स हैं वेस्ट अफ्रीका, सदर्न यूसीए, और जो विली विलीज है, वाइली विलीज या फिर उनको कहाँ बोला जाता है, northern western Australia and tropical cyclones in the Indian Ocean. Okay, thank you, have a nice day, आपका दिन शुभ हो। Please do like, share and subscribe. Thank you.